नमस्का दोस्तों आपका बहुत-बहुत स्वागत है अमारी चैनल पर आज हम बात करेंगे कि आपके अधार कार्ड में आपका मोबाइल नंबर लिंक है या नहीं है इसे कैसे ओनलाइन चेक किया जाता है आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ तो प्लीज इस वीडियो को शुरू से आखरे तक देखते रहे हैं चलिए शुरू करते हैं दोस्तों सबसे पहले आपको अपने गूगल या क्रोम राउजर में जाना है और यहाँ पर वैरिफाय आधार टाइप करना है इसके बाद आप यहाँ पर गवर्मेंट साइट देख सकते हैं उदय आपको इस पर क्लिक करना है और इसे ओपन कर लेना है दोस्तों इस पेज के ओपन होने पर आपको यहाँ फाइंड करना है वैरिफाय आधार नमबर आप देख सकते हैं यहाँ पर वैरिफाय आधार नमबर है सिंपली इस पर क्लिक कीजिए और इसे ओपन कर लीजिए सकती है दोस्तो इसे ओपन होने के बाद इसका next page है इस पर आपको अपने अधार कार्ट नंबर लिखना है और इस capture को टैप करना है आपका जो भी अधार कार्ट नंबर होगा आपके अधार कार्ट के front page पर वो मिल जाएगा यह बारत डिजिट का होता है और इसके बाद आप यह capture पर टाइप कर सकते हैं simply इसके बाद आपको verify करना है verify का यहाँ एक button होगा जिस पर आपको सीधे click करना है that's it then it will go to next page here is your basic information on your screen so आपको अगले page में आपका अधार कार्ट नंबर पर जो भी basic information है वो यहाँ पर शो होने लगेगी तो दोस्तों mobile नंबर का आखरी दो डिजिट आपको शो होता है जिससे आपको पता चल जाएगा कि आपका mobile नंबर अधार कार्ट में कौन सा लिंक है तो दोस्तों बस एतना ही इस वीडियो में और ऐसे इंट्रस्टिंग वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और प्लीज सब्सक्राइब करने के बाद इस बेल आकउन को डबाना बिल्कुल बिना भूलें थैंक्यू